Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और मैं फिर से candle wax रीडिंग लेकर आई हूँ आपके पर्सन की करंट एनर्जी जानने के लिए। और हमारा टॉपिक भी आज का यही रहेगा कि आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है अभी, वो क्या फील कर रहे हैं अभी आपके लिए, क्या सोच रहे हैं आपके लिए, हम सब देखेंगे। लेकिन उससे पहले डियर फ्रेंड्स, ये एक generalreading है, timelessreading है और जेंडर फ्री रीडिंग है। इसे मेल फीमेल सभी देख सकते हैं, सबके लिए है। और टाइमलेस है तो आप जब भी देखेंगे आपसे रेजोनेट करेगी। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे वीडियोस को देख रहे हैं, पहली बार आप मेरे चैनल पर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो हम शुरू करेंगे रीडिंग, लेकिन पहले हम अपने पानी को चार्ज करेंगे। Thank you, thank you so much God, thank you so much angels, thank you so much universe. Please मुझे एक्यूरेट आंसर दें, please spirit guides, please help me, मेरी मदद करें प्रभु। मेरे जो भी व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके लिए एक्यूरेट मैसेज दीजिए मुझे कि हमारे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पर्सन की करंट एनर्जी क्या है उनके लिए। Thank you divine, thank you so much angels, thank you. देखते हैं आपके पर्सन की करंट एनर्जी क्या चल रही है अभी। उनके अंदर जो चेंजेस आ रहे हैं उनसे वो थोड़ा सा चकित फील कर रहे हैं। और यहाँ पर जो can wax गिरी हुई है वो क्यूपिड का आकार बना रही है, तो आपके पर्सन को क्यूपिड्स बहुत ज़्यादा एरोज दे रहे हैं। या फिर आपने शायद देखे हों जो छोटे-छोटे से एंजल होते हैं जिनके हाथों में एरोज होते हैं, लव एरोज, तो आपके पर्सन को एंजल्स लव एरोज दे रहे हैं, भेज रहे हैं। और इसलिए भेज रहे हैं कि आपके पर्सन आकर आपको अप्रोच करें, क्योंकि कहीं ना कहीं वो अपने फैमिली की प्रॉब्लम्स में बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, या फिर यूँ कहें निकलना चाहते हैं दिल से, लेकिन बार-बार उनको जो चीज़ें परेशान करती है वो है सिर्फ और सिर्फ समाज का डर। उनके अंदर समाज का डर इतना ज़्यादा है, वो इतने थ्री डी लेवल पर जी रहे हैं कि वो कुछ एक्शन लेने से घबराते हैं।
आपके लिए फीलिंग्स बहुत हैं और अभी जो सोच रहे हैं वो यही है कि आपको बाहों में लेकर घूमना चाहते हैं, डांस करना चाहते हैं, मस्त होना चाहते हैं, लेकिन कह नहीं पा रहे हैं। दिल में बहुत कुछ है, दबा हुआ है, लेकिन कह नहीं पा रहे हैं क्योंकि और उनके दिल में ये भी फीलिंग चल रही है अभी कि वो आपका हाथ पकड़ कर ले आए घर अपने और अपनी माँ से ये कह दें कि मुझे इससे शादी करनी है और मैं इसी के साथ अपनी लाइफ गुजारना चाहता हूँ या चाहती हूँ। ऐसा वो सोच रहे हैं या सोच रही हैं। उनको ये लग रहा है कि अब उनको एक्शन लेना चाहिए, बहुत हो गया, क्योंकि डर डर के आखिर इंसान कब तक जी सकता है। उनका ये सोचना है कि अगर डर डर के जिए तो जीने में कोई मज़ा नहीं है, और कब तक जी सकता है कोई इंसान डर से, इस समाज के डर से, इज्जत के डर से, माँ बाप की इज्जत। लोग कहते हैं ना, उनकी फैमिली में कुछ लोग कहते होंगे उनसे, बाप दादा की इज्जत ख़राब करेगा क्या, या हमारी इज्जत उछालेगी क्या, इस तरीके से। तो आपके पर्सन उस चीज़ को सोचते हैं, लेकिन वो फिर ये भी सोचते हैं कि अगर मैं सबके बारे में सोचता रहूँगा, जो लोग नहीं हैं यहाँ इस दुनिया में, जो जा चुके हैं, अगर मैं उनके लिए सोच रहा हूँ तो फिर अपनी ज़िंदगी में कैसे जीऊँगा। और वो अंदर अपने बहुत करेज, हिम्मत जुटा रहे हैं। उनकी जो आज की एनर्जी है डियर फ्रेंड्स, ये बहुत ही ज़्यादा विद्रोही आ रही है वाइब्स, क्योंकि वो थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं पूरी तरह से। और एक जो क्रांतिकारी वाला मन होता है ना, इस तरीके से उनके विचार चल रहे हैं, क्रांतिकारी विचार चल रहे हैं। वो सोचते हैं, ये चाहते हैं कि मैं दुनिया में किसी की परवाह नहीं करूं, मैं सिर्फ़ और सिर्फ अपने पर्सन की परवाह करूंगा, क्योंकि मैं प्यार करता हूं उसको या प्यार करती हूं। और वो आपके लिए लेना चाहते हैं एक्शन। आज की जो उनकी एनर्जी है वो बहुत बहुत ज़्यादा एंग्जियस है, वो बहुत परेशान हो चुके हैं, हो चुकी हैं, क्योंकि उनको अब ये चीज़ें बर्दाश्त के बाहर लगती हैं। उनको लगता है कि जैसे उनका पूरा व्यक्तित्व ही दबा जा रहा है, ख़राब हुआ जा रहा है इन सब चीज़ों की वजह से।
उनको लगता है कि समाज के लिए मैं अपने प्यार की कुर्बानी क्यों दूं, मुझे जो अच्छा लगेगा मैं वो करूँगा या करूँगी। <clears throat> मेरी अपनी लाइफ है, अपनी ज़िंदगी है मेरी, मुझे मेरी ज़िंदगी जीनी है। ऐसी उनकी थिंकिंग अभी चल रही है। वो ये भी सोच रहे हैं कि अक्सर लोग जीते हैं दूसरों के लिए, कि वो चाहते हैं तो मैं दूसरी जगह शादी कर लूँ, पेरेंट्स आते हैं तो बच्चे हो जाएं, नाती पोते हो जाएं, दादी दादा बन जाएं, लेकिन उनकी अपनी क्या खुशी है, वो क्या चाहते हैं, वो कभी किसी ने पूछा नहीं। और शायद आपने कभी उनसे ऐसा पूछा हो कि आप क्या चाहती हो लाइफ में, क्या करना चाहती हो। एंड डियर फ्रेंड्स, देखिए मैं फिंगर आपको बता रही हूँ, ये देखिए दो कपल लग रहे हैं जो एक दूसरे को किस कर रहे हैं। तो वो उन्होंने आपसे पूछा होगा या आपने उनसे पूछा होगा कि आप क्या चाहती हो लाइफ में, किस तरीके से लाइफ स्पेंड करना चाहती हो, कैसे जीना चाहती हो या जीना चाहते हो। तो आप दोनों की बातें हुई होंगी इस मसले पर और वो वही चीज़ें याद कर रहे हैं बहुत शिद्दत से। वो ये भी सोच रहे हैं कि हर जगह गलती उनकी ही है, क्योंकि आपने बहुत फोर्स किया है उनको कि हिम्मत करो, आगे बढ़ो, हम हिम्मत दिखाएंगे तो सब ठीक होगा। लेकिन कहीं ना कहीं आपकी करेज तो बहुत है, लेकिन उनके अंदर हिम्मत नहीं थी तब। और अब इस चीज़ को लेकर वो बहुत चिढ़ रहे हैं, झुंझला रहे हैं, परेशान हो रहे हैं। उनको ये लगता है कि क्यों हम इन चीज़ों को कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं जो हमें खुशी नहीं दे सकती। मिस करते हैं आपको, बहुत मिस करते हैं। और सबसे ज़्यादा ये मिसिंग एनर्जी है कि जब भी मिस करते हैं आपकी फ़ोटो देखने लगते हैं और फ़ोटो देखकर कभी जूम करते हैं, फिर जूम करने के बाद फ़ोटो को देखते हैं बड़ी बारीकी से, आपके बालों को, आपके गालों को। उन्हें ये लगता है कि वो फ़ोटो में जूम करके देखते हैं तो इसी को टच कर रहे हैं, उस चीज़ को वो अनुभूति करते हैं, महसूस करते हैं।
आँख बंद करके अक्सर आपके प्यार को महसूस करते हैं। और अभी जो उनकी फीलिंग है वो आपके लिए बहुत लवी डवी वाली फीलिंग आ रही है, बहुत लवी डवी की है। अगर आप उनके पास होते तो शायद वो बोल के बता भी देते कि मैं अभी क्या फील कर रहा हूँ या कर रही हूँ आपके लिए। वो एक अच्छी बेटर लाइफ जीना चाहते हैं, उस लाइफ में खुशियाँ हों, शांति हो, पीस हो और आपके साथ घूमना चाहते हैं, हर जगह जाना चाहते हैं, अपने सपने पूरा करना चाहते हैं। उनको ये नहीं है कि जो परिपाटी दूसरों ने जी है मैं उसी पर चलूँ या वैसे ही लाइफ को स्पेंड करूँ, नहीं, वो कुछ अलग तरीके से अपनी ज़िंदगी को स्पेंड करना चाहते हैं, एंजॉय करना चाहते हैं, आपके साथ ट्रैवल करना चाहते हैं, देश विदेश घूमना चाहते हैं। ये उनकी ख्वाहिश है। वो नहीं चाहते हैं कि फ्यूचर के लिए मनी कलेक्ट की जाए, वो नहीं चाहते हैं। वो हर एक क्षण को जीना चाहते हैं, प्रेजेंट मोमेंट को जीना चाहते हैं और आपके साथ ही ये सारी खुशियाँ वो पाना चाहते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी रीडिंग आपके पर्सन की कि उनकी करंट एनर्जी क्या है। उनकी एनर्जी तो बहुत अच्छी निकल कर आ रही है आपके लिए। अब हम कुछ चैनल मैसेजेस निकाल लेते हैं उनकी ओर से। Thank you divine, thank you angels. Please बताएं हमारे जो भी व्यूअर्स यहाँ पर ये वीडियो देख रहे हैं उनके पर्सन की ओर से चैनल मैसेजेस क्या हैं, प्लीज़ बताएं। Thank you. बहुत सारे आ गए, इतने तो नहीं लेंगे। चलिए देखते हैं क्या मैसेजेस हैं। हम्म, सबसे पहला है God made you just for me. तो आपसे कह रहे हैं कि भगवान ने तुम्हें सिर्फ मेरे लिए बनाया है, तुम किसी और की नहीं हो सकती हो और ना ही तुम्हारी शादी कहीं और हो सकती है। तो कॉन्ग्रेचुलेशन।
You are an angel from God. तो दूसरा मैसेज भी यही है कि गॉड ने आपको भेजा है उनके लिए, आप एंजल हो गॉड की, हेवन की। I will give you love and respect. तो वो आपसे कह रहे हैं कि वो आपको फ्यूचर में जब आपसे शादी कर लेंगे तब आपको लव देंगे, रिस्पेक्ट देंगे। वो आपकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और वो आपको लव और रिस्पेक्ट देंगे। बहुत अच्छी बात है ये तो, और बहुत अच्छा और प्यारा मैसेज है। इससे बेटर और क्या हो सकता है लाइफ में कि हम जिसको चाहते हैं वो हमें लव दे और रिस्पेक्ट भी हो। बहुत बहुत अच्छा मैसेज है। Love is in the air. तो मैंने जैसा कि बताया है, candle wax में भी निकला है अभी कि वो इस समय बहुत लवी डवी फील कर रहे हैं आपके लिए। बहुत ज़्यादा उनके मन में प्रेम की भावनाएँ उमड़ रही हैं आपके लिए। किसी भी तरीके से आपको देखना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, हक करना चाहते हैं। I love that we will grow old together. तो देखिए ये भी कंफर्मेशन है, ये दूसरा कंफर्मेशन निकल के आया है कि वो आपके साथ लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं और पूरी लाइफ खुशियों से जीना चाहते हैं। उनको फ्यूचर के लिए पैसा मनी नहीं कलेक्ट करनी है, उनको सिर्फ और सिर्फ इंजॉय करना है मोमेंट्स को, हर क्षण को उनको जीना है। Thank you for forgiving me. तो आपसे कह रहे हैं कि थैंक यू सो मच, तुमने मुझे माफ़ कर दिया है, thank you. I don't have all of the words to express how much you mean to me. Wow, बहुत बहुत बधाई है व्यूअर्स मेरी आपको सभी को। डियर सोल्स, देखिए कितनी अच्छी बात कही है उन्होंने। I don't have all of the words to express how much you mean to me. तो आप उनके लिए इतनी ज़्यादा महत्व रखती हो, इतनी ज़्यादा स्पेशल हो कि उनके पास शब्द नहीं है ये बताने के लिए कि आप उनके लिए कितनी खास हो। बहुत बहुत beautiful messages. I love the way you make me feel. तो भाई आपने उनको कैसे क्या फील कराया है मुझे नहीं पता, <laughs> बट वो आपसे ये कह रहे हैं कि वो बहुत खुश होते हैं उस क्षण जब आप उनको हैप्पी फील कराते हो। I love when we stay up late together. तो आप लोग जब भी साथ में रहते हो और बहुत लेट हो जाते हो घर आने में और साथ साथ रहते हो, तो वो उस क्षण को बहुत बहुत लव करते हैं और उस मोमेंट को वो बार बार जीते हैं और उस मोमेंट को वो बार बार याद करते हैं। उनका जब भी मन यहाँ वहाँ से ख़राब होता है, उदास होता है, तो बस आंखें बंद करके लेटते हैं और आपको विजुलाइज़ करते हैं और वो सारे मोमेंट्स जो आपके साथ बिताए हैं उनको वो याद करते हैं।
Don't be the perfect one, be the right one. तो आपसे कह रहे हैं कि तुम बस अच्छी रहो मेरे लिए, मुझे परफेक्टनेस नहीं चाहिए, तुम जैसी हो जैसे हो मेरे लिए बहुत अच्छे हो, मैं ऐसे ही आपको प्यार करता हूँ या करती हूँ। Don't talk about your exes, तो अपने किसी भी फ्रेंड के बारे में उनसे बात मत करिएगा, किसी भी फ्रेंड की तारीफ़ मत करिएगा, क्योंकि उनको जलन होती है, चाहे आपका फ्रेंड हो, आपका कोई करीबी रिलेटिव हो या कुछ भी हो, आप उनके सामने जब किसी मेल पर्सन की तारीफ़ करती हैं तो उनको बुरा लगता है। और यहाँ पर जो हमारे मेल व्यूअर्स हैं, जब वो किसी फीमेल फ्रेंड की तारीफ़ करते हैं तो आपकी पार्टनर को ख़राब लगता है। तो किसी भी मेल फीमेल की बात ना करें, सिर्फ अपनी बात करें, क्योंकि उनको हर्ट होता है। You are so handsome, तो यहाँ पर हमारे मेल व्यूअर्स के लिए निकल कर आया है मैसेज कि आप लोग बहुत हैंडसम हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस। ये सॉन्ग आया है निकल कर, मेरी तरह तुम भी कभी प्यार करके देखो ना। I love that you listen to what I say, तो वो आपको बहुत प्यार करते हैं और उस मोमेंट के लिए बहुत आपको thank you बोलते हैं जब आपने उनकी बातों को सुना, उन्होंने आपसे फ़ोन पे कोई बात की हो अपनी फैमिली के रिगार्डिंग, अपनी प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग, और आपने बहुत अच्छे से उनको सुना हो, उनको एडवाइस दी हो, उनको इनकरेज किया हो आगे बढ़ने के लिए, तो वो बहुत अप्रिशिएट करते हैं उस चीज़ को। I will never give up on you, तो वो आपसे कह रहे हैं कि वो आप पर गिव अप नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप उनकी लाइफ की वन एंड ओनली पर्सन हो जिस पे वो बहुत ट्रस्ट करते हैं और जिसको वो दिल से ज़्यादा चाहते हैं, दिलो जान से ज़्यादा चाहते हैं, तो वो आप पर गिव अप नहीं कर सकते हैं। I need you by my side, तो वो कह रहे हैं कि मैं तुम्हें अपनी ओर से चाहता हूँ, तुम पता नहीं मुझे चाहती हो या नहीं चाहती हो दिल से, लेकिन मैं तुम्हें अपनी ओर से चाहता हूँ। कीप कम्युनिकेशन ओपन, तो आपसे कह रहे हैं कि बातें करती रहा करो, मुझे तुम्हारा बात करना अच्छा लगता है, तुम्हारा मैसेज आता है, जब नोटिफिकेशन आता है तो मेरा दिल अंदर से बहुत ज़ोर से धड़कने लगता है और मैं बहुत खुश हो जाता हूँ। हालांकि मैं अपनी खुशी दूसरों से शेयर नहीं करता कि किस वजह से खुश हूँ, बट जब भी तुम्हारा मैसेज आता है तो मुझे अंदर से कहीं एक स्पार्क आता है सोल में। तो डियर फ्रेंड्स, ये थे आपके पर्सन के मैसेजेस। I hope की रीडिंग आपको अच्छी लगी हो, आपसे रेजोनेट हुई हो और आपको पसंद आई हो। पसंद आए डियर फ्रेंड्स तो लाइक करिएगा वीडियो को और अगर आप पहली बार मेरे वीडियोस को देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है ये कि मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। और आप जो सपोर्ट मुझे कर रहे हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, उसके लिए दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। अप्रिसिएट करती हूँ आप सभी लोगों को कि आप अपना कीमती समय मुझे दे रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं। Thank you so much मुझसे जुड़ने के लिए। Thank you so much for watching.